अपना घर का सपना हो या शत्रु मुक्ति पाना हो या चाहते हैं जीवन की हर कष्ट से ही मुक्ति मिल जाए तो हनुमान जी के शरण में आइए। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं धर्मा सन्मार्ग। जब जीवन में परेशानी बढ़ जाए तो हम हनुमान जी के शरण में आते हैं और हनुमान जी हमारे जीवन के हर तरह के बाधाओं से हमें मुक्ति दिलाते हैं और जिसके सर पर बजरंग बली का हाथ होता है उसे किसी बात से डर भी नहीं लगता। साथ ही ऐसे लोग जीवन में खूब उन्नति करते हैं, बहुत सारे जमीन जायदाद भूमि भवन के मालिक होते हैं। अगर आप भी श्री राम और हनुमान जी की कृपा पाना चाहते हैं तो एक बात हमेशा याद रखिए, आप सिर्फ राम जी का नाम भी ले लें तो भी हनुमान जी आपके ऊपर कृपा बरसाते हैं। लेकिन आज हम एक विशेष प्रयोग आपको बताएंगे। देखिए, कई बार क्या होता है, आपके जीवन में बहुत सारी परेशानियां होती है, बहुत सारी समस्या होती है, आप वहां से निकल नहीं पाते, बहुत सारी बाधाएं। अब ऐसे में जब शुभ योग हो, शुभ दिन हो, तो इसके महत्व बढ़ जाते हैं। अब एक छोटा सा प्रयोग करें। अगर आपके जीवन में बहुत समस्या है, बहुत बाधा है, आप वहाँ से बाहर निकलना चाहते हैं तो किसी भी मंगलवार के दिन आप एक पान का पत्ता मिल जाए तो अच्छा, नहीं तो एक पीपल का पत्ता ले लें, धोकर इसको साफ सुथरा कर लें। अब चमेली के तेल में सिंदूर को मिक्स करके गाढ़ा सा पेस्ट बनाएं। अब इस पेस्ट से इस पत्ते पर लिखिए राम, ठीक है। अब राम जब आप लिख लें तब हनुमान जी के इस पत्ते को आप उनके मस्तक पर या हृदय पर लगा दें या वहाँ पे आप अटका दें। जो महिलाएं हैं हनुमान जी को नहीं छुएंगी, वो सिर्फ हनुमान जी के चरणों में लाल गुड़हल का पुष्प अर्पित करेंगी, आपको इसके भी फायदे मिलेंगे। तो अपनी समस्याओं के निराकरण के लिए उनसे प्रार्थना करें और याद रखिएगा, पैरों में ये पत्ता मत रखिएगा क्योंकि इसमें आपने राम लिखा है और राम नाम जो है ना उनके मस्तक पर या हृदय में ही विराजेगा। इसलिए इस प्रयोग को आप कम से कम पाँच मंगलवार करें या लगातार अगर आपके पास टाइम है तो सत्ताईस दिन या इक्कीस दिन तक करें तो भी आपको राहत मिलेगी, आपके तमाम परेशानियां समाप्त हो जाएगी, कुंडली के जो भी दोष हैं वो समाप्त हो जाते हैं। कई बार आपके जीवन में बहुत सारी मुश्किलें आती हैं, बाधाएं आती हैं, आप उससे निकलना चाहते हैं लेकिन निकल नहीं पाते। अब आप परेशान हैं, करें तो क्या करें, जाएं तो जाएं कहाँ, क्योंकि कई बार परेशानी कुछ ऐसी होती है जिसके कहीं कोई उसका वजह नज़र नहीं आता, बस आप फंसते चले जाते हैं।
अब इन तमाम परेशानियों से बाहर निकलने के लिए एक छोटा सा काम करें। मंगलवार के दिन शाम के समय आप अपने घर में भी कर सकते हैं, हनुमान जी के मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं। क्या करेंगे? हनुमान जी के सामने एक दिया आप मिट्टी का भी ले सकते हैं, आप आटे का भी दिया बना सकते हैं। अगर आटा का दिया बनाएँगे तो इसमें घी डालिएगा और अगर मिट्टी का दिया है तो सरसों का तेल डाल के लें। अब इसको आप हनुमान जी के सामने जलाइए और फिर उनकी आप इसमें चाहें तो दो लौंग डाल दें। लौंग विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए हनुमान जी के सामने जलाया जाता है दिए में डालकर। आप घी के भी दिए में डालकर जला सकते हैं और सरसों के तेल के भी दिए में जला सकते हैं डालकर। अगर लौंग ना हो तब आप दो काली मिर्च के दाने डाल दें। आपके जीवन के हर संकट दूर हो जाएँगे और घर में जो नकारात्मक चीज़ें हैं, जो मन मस्तिष्क में कुछ और चल रहा है, वो धीरे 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 शांत होना शुरू हो जाएगा। अब कई बार क्या होता है, आपकी कोई मनोकामना है, बहुत लंबे समय से आप प्रयासरत हैं कि वो मनोकामना आपकी पूर्ण हो जाए, लेकिन पूर्ण नहीं हो पा रही। ऐसे में आप लौंग का एक छोटा सा प्रयोग आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करेगा। देखिए, जो लौंग है ना, ये हनुमान जी को जब आप अर्पित करते हैं या फिर जब आप हनुमान जी के सामने लौंग जलाते हैं तो इससे जो जल, जलकर जो उसका एक खुशबू, जो गंध है, वो ऊपर की ओर आता है तो आपके भी मन मस्तिष्क पर इसका पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है और यहाँ से जीवन की परेशानी समाप्त होनी शुरू हो जाती है। बहुत सिंपल प्रयोग है, लेकिन इस प्रयोग को आप ज़रूर करें। देखिए, वैसे कोई खास दिन हो तो शाम के समय आप कपूर के साथ लौंग जलाकर अगर पूरे घर में इसको दिखाते हैं धूप के तरह, अब आपने कोई पात्र में लौंग, दो कपूर की टिकिया ले लीजिए, दो लौंग ले लीजिए। अगर आपके घर में बड़ी इलायची या छोटी इलायची है तो उसके तीन दाने भी इसमें डाल दीजिए और इसको जलाइए, पूरे घर में दिखाइए। इससे क्या होता है ना, आपके जीवन के हर कष्ट, हर संकट दूर हो जाते हैं, हर परेशानी समाप्त हो जाती है। और माना जाता है कि अगर मंगलवार के दिन आप कोई भी कुत्ता हो, काला हो, सफ़ेद हो, अगर रोटी पर गुड़ डालकर कुत्ते को खिला दें तो आपके अगर अपना मकान नहीं हो पा रहा है, अपना ज़मीन जायदाद नहीं हो पा रहा है, तो वो समाप्त हो जाती है और आपको अपना मकान का सपना, आपके अपने भूमि भवन का सपना पूरा होता है। कई बार जीवन में लगता है जैसे घोर दरिद्रता छाई हुई है, आप परेशान हैं, लेकिन परेशानी है कि छुटकारा ही नहीं पाने देती। अब ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग करें। देखिए, वैसे तो अगर आप नियमित रूप से हनुमान जी के चरणों का सिंदूर आप चाहें तो किसी चीज़ में लाकर भी रख सकते हैं और इसको माथे पर लगाइए तो आपकी चारों दिशाओं से रक्षा होती है, बड़े से बड़े दुर्घटना योग भी टल जाते हैं।
अब मनोकामनाओं के को पूर्ण करने के लिए आप जो हनुमान जी हैं उनको आप तुलसी के पत्ते की माला बनाकर भी अर्पित कर सकते हैं। इससे हनुमान जी शीघ्र प्रसन्न होते हैं। आप चाहें तो वैसे बाजार में रेडीमेड भी मिलता है, आप चाहें तो एक एक पत्ता डंठल वाला लेकर कम से कम ग्यारह या इक्कीस पत्ता लें, लाल धागे के सहारे बांध बांध कर इसको हनुमान जी को पहना दें। कोई भी मनोकामना हो, ये चमत्कारी प्रयोग है, आपकी मनोकामना जल्द से जल्द पूरी हो जाती है। और वैसे आप चाहें तो पीपल के पत्ते पर राम लिखकर ग्यारह पत्ते ले लें, उस पर राम लिखकर भी आप हनुमान जी को पहना सकते हैं मन्नत पूरी होने के लिए। और धूप दीप तो आपको लौंग और कपूर जलाकर ही दिखाना है, इस बात को हमेशा याद रखिएगा अपने घर में। और जब वो शांत हो जाए तब उसको पानी में डालकर आप अपने मुख्य दरवाजे पर छिड़काव कर दें, बाकी बचा हुआ आप किसी पौधे में डाल दें। बड़े से बड़े समस्याओं से आप मुक्ति पा जाएंगे। अब सबसे अंत में एक छोटा सा प्रयोग जो आपके जीवन के हर कष्ट को दूर करेगा। क्या करेंगे? किसी भी मंगलवार को एक छोटा सा प्रयोग कीजिए। कई बार क्या होता है, आपकी नौकरी में प्रमोशन नहीं हो पा रहा, विवाह तय नहीं हो पा रहा, आपको जॉब नहीं लग रही, आप रिटायर कर गए हैं, पैसे अटके हुए विभाग में नहीं मिल रहे, आपका दुकान अच्छा नहीं चलता, बहुत तरह के होते हैं मन्नत, स्वास्थ्य किसी का गड़बड़ है, तब ऐसे में एक पान का पत्ता लें, दो साबुत लौंग लें और ये साबुत लौंग आपको लेना है, एकदम साबुत लीजिएगा दो। अब पान के पत्ते को उल्टा कर दें, उल्टा यानी चिकने वाला पार्ट नीचे होगा, रूखा वाला ऊपर होगा। इस पर दो लौंग रखकर किसी बहते हुए पानी में छोड़ दें और बोलें, हे मेरी परेशानी, हे दुख, आपको मैं यहीं छोड़े जा रहा हूँ, कृपा करके आप मेरा पीछा मत करना। बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं। देखिए कैसे आपको समस्याओं से चुटकियों में छुटकारा मिल जाता है। और इस मंगलवार की रात सोने के पहले दो लौंग लेकर या एक ही लौंग ले लें, आप अपने घर के सभी सदस्यों के सर से उल्टा वार लें और उल्टा वार कर इसको घर के मुख्य दरवाजे से बाहर उत्तर दिशा की ओर फेंक दें और पीछे मुड़कर मत देखिएगा, वापस आ जाइए। धन की मुश्किलें दूर होगी, समस्त परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, बड़े से बड़े कठिनाइयों से आसानी से बाहर आ जाएंगे। कभी-कभी क्या होता है, इतने ज़्यादा शत्रु विरोधी परेशान करते हैं कि आप उस दलदल से निकल नहीं पाते। तब एक छोटा सा प्रयोग करें। आप महिला हैं या पुरुष हैं, मोर पंख जिसका प्रयोग विशेष तौर पर आज के दिन किया जाता है, तो एक मोर पंख ले लें और ले जाकर आप हनुमान जी के मंदिर चले जाएं। अब हनुमान जी के चरणों का सिंदूर लेकर मोर पंख पर अपने शत्रु का नाम लिख दें और हनुमान जी के पास वो मोर पंख रहने दें। अगर आपके घर से बहुत दूर है हनुमान जी का मंदिर तो मोर पंख ले आइए, अपने घर के पूजा स्थान पर रख दीजिए। अगले दिन सुबह इसको बहते हुए पानी में बहा दें या फिर आप पीपल के नीचे रख दें, शत्रु विरोधी शांत हो जाएंगे। अगर अपना मकान लाख प्रयास के बाद भी नहीं बन पा रहा हो तो भी ये प्रयोग आज के दिन होते हैं। क्या करेंगे, एक ऑरेंज कलर यानी गेरुआ रंग का या लाल रंग का भी आप झंडा ले सकते हैं, आपको जो मिल जाए। अब इस झंडे पर लाल रंग से राम लिखिए और कुछ नहीं, सिर्फ राम। अब हनुमान जी के मंदिर में जाकर पताका फहरा दें, अपना मकान, भूमि, भवन, जायदाद का सपना पूरा होगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।